नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आज के मेरे इस वीडियो में। तो दोस्तों, बहुत सारे कमेंट्स क्वेश्चंस मेरे पास आ रहे हैं कि क्या सर सरकारी बैंक अपने फिर पुराने वाले रेट्स पर आ जाएँगे, यानी जो इनके रेट्स थे जहाँ पर हमने बाइंग करी थी, क्या ये वहीं पर आ जाएँगे? यूको बैंक फिर वहीं पर 12-13 रुपए पर आ जाएगा, पंजाब एंड सिंध बैंक क्या 18-19 पे आ जाएगा, पंजाब एंड नेशनल बैंक क्या 40 के आसपास आ जाएगा? इस तरह के बहुत सारे सवाल आ रहे हैं। तो दोस्तों, मैं आपसे कहना चाहूंगा इस वीडियो के माध्यम से, देखिए आपने इन सरकारी बैंकों में अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट किया है। अब अगर इनमें गिरावट हो रही है तो आपको इसमें भयभीत घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। ऑलरेडी कई वीडियो में मैं आपको बता चुका हूं कि हमारी जो डोमेस्टिक ग्रोथ है, हमारे देश की जो इंटरनल स्टोरी है, यानी कि हमारे देश के जो बैंक हैं वो काफी मजबूत है। इन पे भरोसा करिए। बाजार की गिरावट के साथ थोड़ा सा इनमें आप सेल ऑफ होता हुआ देखोगे, यानी कि आपको इसमें मैक्सिमम 30 से 40% तक की गिरावट भी देखने को मिल सकती है। मैं 30% के आसपास तक की गिरावट इसमें मान के चल रहा हूं और 30 से 40% की जब गिरावट होती है तो फिर मैं दोबारा से इसमें री एंट्री लेने की कोशिश करूंगा बाजार का मूड देख के। तो फिलहाल मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि आप अपने प्रॉफिट के शेयर्स के साथ बने रहिए। प्रॉफिट के शेयर्स ऑलरेडी हमारे पास सरकारी बैंकों के हैं और इन जो इन सरकारी बैंकों में हमने पैसा कमाया है उसको अभी थोड़ा सा आप रोक के चलिए, यानी कि कैश इन हैंड में करके चलिए। बाजार में थोड़ा सा बॉटम फिशिंग होने दीजिए, बाजार को थोड़ा सा निचले स्तर को छूने दीजिए। 17,500 मेरा लास्ट एक अहम और मुख्य सपोर्ट है। अगर बाजार वहां आता है तो वो बेस्ट अपॉर्चुनिटी होगी किसी भी स्टॉक में एंट्री लेने के लिए। ऑलरेडी इन स्टॉक ने, सरकारी बैंकों की स्टॉक ने हमें बहुत अच्छा पैसा दिया। दोबारा से जरूर डेफिनेटली इसमें हम री एंट्री लेंगे, लेकिन अभी सिर्फ मौके का इंतजार करेंगे। बाजार में जब बॉटम बनेगा वो एक समय होगा इनमें साफ री एंट्री लेने का। आप अगर ऊपर के रेट पे अब इनमें फंस गए हो तो फिर थोड़ा सा आपको उसमें इंतजार करना पड़ेगा और बजट तक तो अब आपको इंतजार जरूर करना पड़ेगा। देखिए दोस्तों, आप इन सरकारी बैंकों की अहमियत को समझिए। हर दिन रोज कुछ ना कुछ वीडियो के माध्यम से मैं बताता रहता हूं। एसेट क्वालिटी में सुधार हो रहा है, लोन बुक इनकी बढ़ रही है, बहुत कुछ ग्रोथ स्टोरी इनकी सामने आ रही है।
और इसी चीज को ध्यान में रखते हुए मैं दोबारा एंट्री लेने की फिर से आपको सलाह दूंगा, लेकिन अभी थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा। तो इंतजार करिए, निफ्टी में थोड़ी और थोड़ी बहुत और करेक्शन होती है तो वो एक बेस्ट पॉइंट होगा, यानी 17,500 बाइंग स्टार्ट करने का बहुत ही अच्छा साहब समय होगा। ऑलरेडी सरकारी बैंक के स्टॉक अभी तक 20% तक मेरे ख्याल से 10 से 20 परसेंट तक गिर चुके हैं। तो मामूली सी थोड़ी बहुत गिरावट और रहती है 10 से 15% की, ज्यादा से ज्यादा 20% की, तो वो एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी होगी इसमें दोबारा एंट्री की। कुछ बैंक गिरेंगे लेकिन सब बैंक नहीं गिरेंगे, अगर गिरेंगे तो बहुत तेज इनमें रिकवरी भी आप देखेंगे। तो ये एक वीडियो था और इसमें मैंने आपको बताया है कि कहां पर आपको री एंट्री लेनी है सरकारी बैंकों में। अभी आप इसमें घबराने की या विचलित होने की कोई आवश्यकता नहीं है। आपके पास अगर ऊपर के रेट हैं तो होल्ड करके रखिए, वरना प्रॉफिट के शेयर्स के साथ मैदान जंग में डटे रहिए। और साहब मुझे आगे दीजिए आज का वीडियो समाप्त करने की। नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ होगी मुलाकात, तब तक इंतजार। फाइनली नमस्कार।